ये वीडियो chai lovers के लिए है। फ्रेंड्स, हमारे दिन की शुरुआत तो बिना चाय के होती ही नहीं है। फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ चाय बनाने का ऐसा तरीका शेयर करूंगी जिससे आपकी चाय हमेशा बनेगी बिल्कुल एक सी और परफेक्ट। फ्रेंड्स, सर्दियों में तो अदरक के बिना चाय हमारी बनती ही नहीं है, इसलिए मैंने यहाँ पे लिए थोड़ी सी अदरक, दस बारह लौंग, दो सफ़ेद इलायची और लिया है मैंने यहाँ पे थोड़ा सा केसर। और यहाँ पर मैंने लिया है डेढ़ कप दूध, जिसे मैंने फ्रिज से निकाल कर रख दिया है। फ्रेंड्स, अब हम लेंगे एक फ्राई पैन और फ्राई पैन में मैंने यहाँ पे डाला है दो कप पानी। देखिए, पानी हमारा बहुत अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे अपना कुटा हुआ अदरक और लौंग और सफ़ेद इलायची और फ्रेंड्स, इसे हम दो से तीन मिनट तक अच्छे तरीके से उबलने देंगे। देखिए, चाय का पानी हमारा बहुत अच्छी तरीके से उबल चुका है और इसमें अदरक, इलायची सभी चीज़ों का फ्लेवर हमारा बहुत अच्छी तरीके से आ चुका है। फ्रेंड्स, अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा केसर। केसर डालने से फ्रेंड्स ये चाय आपको सर्दियों में बहुत राहत देगी। अगर आपको थोड़ा बहुत जुकाम हो रहा है तो वो भी इससे ठीक हो जाएगा। अगर ये चाय आप गर्मियों में बना रहे हैं तो इसमें आप थोड़ी सी सौंफ भी डाल सकते हैं, लेकिन फ्रेंड्स सौंफ की जो फ्लेवर है या सौंफ की जो खुशबू है वो हर किसी को पसंद नहीं होती, लेकिन अदरक हर किसी को बहुत पसंद होती है और साथ में केसर भी। अब हम इसमें डालेंगे एक टेबल स्पून चाय की पत्ती और अच्छे तरीके से इसमें उबाल आ जाने के बाद अब हम इसमें डालेंगे फ्रेंड्स चीनी। चीनी आपके टेस्ट पे डिपेंड करता है कि इसमें आपको कितनी डालनी है। मैंने इसमें डेढ़ चम्मच चीनी डाली है। और फ्रेंड्स, चीनी डालने के बाद आप इसे अच्छे तरीके से थोड़ी सी देर पकने दें, क्योंकि फ्रेंड्स चीनी अपना पानी छोड़ती है, उससे हमारी चाय पतली हो जाती है। कई बार आपने नोटिस किया होगा कि जब आप चाय बनाते हैं तो थोड़ी सी पतली हो जाती है फ्रेंड्स, वो इसी कारण होती है। तो आप इस बात को ध्यान रखिएगा। देखिए, चाय हमारी बहुत अच्छे तरीके से उबल चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे दूध। अब दूध को डालें और उसके बाद एक मिनट तक स्लो गैस करके चाय को अच्छी तरीके से पकने दें। फ्रेंड्स, चाय जितनी अच्छी तरीके से पकी होती है उसका फ्लेवर और टेस्ट उतना ही अच्छा आता है। देखिए फ्रेंड्स, हमारी अमेजिंग चाय बहुत अच्छी तरीके से पक चुकी है, इसका कलर भी बहुत अच्छा आया है। फ्रेंड्स, आप ये आप पर डिपेंड करता है, अगर आपको थोड़ी सी डार्क चाय पीने का मन है तो आप इसमें थोड़ी सी पत्ती और डाल सकते हैं। फ्रेंड्स, आप चाय बनाइए, पीजिए और पिलाइए और मुझे फीडबैक में बताइए कि आपको मेरी चाय बनाने का तरीका कैसा लगा। अगर आपको मेरी चाय बनाने का तरीका थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरी वीडियो को सब्सक्राइब करें। Thank you, thank you for watching. फिर मिलेंगे एक अमेजिंग रेसिपी के साथ।